Hey guys, welcome back to my channel. तो स्वागत है आप सबका मेरे किचन Rupali ki recipe में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर के आई हूँ matar paneer की रेसिपी, बिल्कुल ढाबे और होटल में बनने वाली। तो आइए हम इस matar paneer की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया है हरे मटर और उसके बाद हमने यहाँ पे ले लिया है paneer. Paneer को हमने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है और अब हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और सारे मसालों को हम मिक्स कर देंगे paneer के साथ। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। उसके बाद हमने यहाँ पे मटर को थोड़ी देर के लिए बॉयल कर लिया है। तो थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं मटर हमारा बॉयल हो चुका है। और उसके बाद हमने यहाँ दूसरे साइड कढ़ाई रख लिया था, तो कढ़ाई में हमने डाल दिया था तेल। तो तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम उसमें डाल देंगे paneer. और paneer को डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि paneer जो है वो हमारा बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। और उसके बाद हमने जो बाकी के जो बचे हुए paneer थे उसे भी हमने डाल दिया है फ्राई होने के लिए। तो यहाँ पे एक साइड से paneer जो है वो हमारा बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो हम यहाँ पे इसे paneer को दूसरे साइड से भी पलट देंगे। और दूसरे साइड से पलटने के बाद हमने इसे निकाल लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे paneer जो हैं वो हमारे बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो paneer को फ्राई करने के बाद अब हमने यहाँ पे एक ले लिया है दूसरा पैन। तो पैन हमारा जैसे ही गर्म हो गया था तो हमने इसमें डाल दिया है सरसों का तेल। और तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और दो सूखी लाल मिर्च। तो जीरा हमारा जैसे ही पक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट। मैंने प्याज के साथ ही गरम मसाले को पीस लिया था, तो आप प्याज के साथ ही कभी गरम मसाले को पीस करके और उसके बाद आप इसे बनाना, तो सब्जी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे हमारा प्याज जैसे ही थोड़ा सा पक गया था तो उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। और उसके बाद अब हम यहाँ पर डाल देंगे बेसिक के मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। सारे मसाले को हम यहाँ पे डाल देंगे। और सारे मसाले को डालने के बाद अब हमने यहाँ पे डाल दिया है टमाटर कटे हुए। आप चाहो तो टमाटर को पेस्ट बना करके भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने टमाटर को ऐसे ही रफली चॉप्ड करके डाला है। और उसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा नमक, जिससे कि टमाटर जो है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे। और यहाँ पे हम फिर से दोबारा से सभी मसालों को मिक्स कर देंगे और इसे मिक्स करके हम मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक कि इनमें से ऑयल बाहर ना आने लगे। यहाँ पे हमने मसाले में थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है, जिससे कि मसाले जो हैं वो हमारे नीचे चिपकेंगे नहीं और मसाले हमारे अच्छे से भुन भी जाएँगे। तो यहाँ पे थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं कि मसाले हमारे थोड़े से पक चुके हैं। तो अभी हम इसे थोड़ी देर तक और पकाएँगे।
तो मसाले को हमने थोड़ी देर तक और पका लिया था। तो मसाले जैसे ही हमारे बिल्कुल अच्छे से पक गए तो उसमें हमने डाल दिया यहाँ पे फ्राई किया हुआ paneer. और paneer को डालने के बाद अब हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे थोड़े से बॉइल्ड किए हुए मटर। और मटर को डालने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक इसमें हमने पहले भी डाला था तो नमक हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। और नमक को डालने के बाद हम मटर और paneer को अच्छे तरह से मिक्स कर देंगे मसाले में। और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे एक मिनट तक मटर को मसाले में पकने के लिए छोड़ देंगे। इससे जो सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो मसाले को मटर और paneer के साथ मिक्स करने के बाद हम इसे एक मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। तो हमने मसाले को अच्छे से एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया था मटर और paneer के साथ। तो यहाँ पे हमारा एक मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे हमने सब्ज़ी में डाल दिया है पानी। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। आपको सब्ज़ी की जैसी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी इसमें डाल सकते हो। और पानी को डालने के बाद हम सब्ज़ी को मिक्स कर देंगे और इसे पाँच मिनट तक ढक करके पका लेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही हमारा पाँच मिनट हो गया था तो हमने ढक्कन को हटा लिया था और उसके बाद हमने इसमें डाल दिया था हरे धनिया की पत्ती। और हरे धनिया की पत्ती को डालने के बाद हमने एक बार फिर से सब्जी को मिक्स कर दिया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मटर और paneer का सब्जी हमारा बन करके बिल्कुल गर्मा गर्म तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म पूरी पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। ये सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। और, और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।